देखो हम लोग क्या करने जा रहे हैं हम लोग रिफ्रेक्शन थ्रू स्फेरिकल सर्फेस करने जा रहे हैं दो इंटरफेस हैं एक रिफ्रेक्टिव इंडेक्स जिसका म्यूवन है दूसरे का रिफ्रेक्टिव इंडेक्स म्यूटू है और हम जनरली मांगते हैं कि म्यूटू is greater than mu1, यानि mu2 का refractive index ज्यादा है और mu1 का refractive index कम है, object इस मेडियो में रखा है, object mu1 में रखा है, इस object में से दो rays निकल रही है, एक ray ऐसे जा रही है, perpendicular to the surface, ये curve surface है, यानि स्फेरिकल सर्फेस है, इसी पर incident हो रही है, तो normally incident हो रही है, तो obvious सी बात है, बिना deviate हुए सीधे निकल जाएगी, ये light ray, बिना deviate हुए सीधे निकल जाएगी, ये निकल गई, correct है यहाँ, और दूसरी ray, number 2, ये number 1 थी, ये number 2 है, और ये इस interface पे, ये जो spherical interface है, इस पर perpendicular draw किया है, तो ये जो point है, ये center of curvature इस surface का होगा, इस spherical surface का center of curvature ये होगा, तो obvious ही बात है, pole से, इस center of curvature की जो distance होगी, वो generally हम लोग R consider करते हैं, mirror में हम लोग अलड़ी पढ़ चुके हैं, ठीक है, तो हम लोग ये center of curvature हमने draw कर दिया, center of radius हमने draw कर दिया, उसके बाद से देखो, rarer medium से light ray निकली है, और denser medium में जा रही है, और उसका reflection हुआ, normal की तरफ bend हो जाएगी, denser medium में जा रही है, तो obvious से बात normal की तरफ bend हो जाएगी, ये angle of incidence होगा, ये angle of reflection होगा, object, principal axis के साथ ये ray angle बना रही है, alpha, और image यहाँ बन रही है, क्योंकि ये दोनों ray converge हो रही है, देखो, reflection के बाद converge हो रही है, तो obvious से बात है, ये image जो होगी, वो reality में जो होगी, तो ये angle है, हमने consider के लिए बीटा, और center of curvature जो angle बना रहा है, principal axis के साथ, ये angle हो गया, गामा, ठीक है, ये तीन angle हो गया, ये end point हमने ले लिया, p point के बहुत close है, m point से एक perpendicular draw किया गया, m point से इस principal axis पे perpendicular draw किया गया, जो end point पे touch कर रहा है, और pn की जो distance है, pn, almost equal to 0, consider कर लो, बहुत close है, इसका ये मतलब है, कि pn, एक दूसरे के बहुत close है, p or n, यानि pn is almost equal to 0, ये पूरा figure है, जब object rarer medium में रखा हो, और उसकी image जो बन रही हो, denser medium में और real image बन रही हो, surface को देखना होता है, कि surface कैसा है, तो ये convex surface का spherical surface है, और एक interface फेर reflection हो रहा है, एक single lens में दो surfaces होते हैं, यहाँ पर single surface है, तो single interface से जो reflection होगा, उसमें आप snells law लगाओगे, snells law कैसे लगाओगे, देखो, mu1 sin i is equal to mu2 sin r, ये लिखोगे, snells law लगाओगे ना, इस interface के लिए, snells law mu1 sin i is equal to mu2 sin r, अगर i और r are very small, very small, अगर ये दोनों बहुत छोटे हैं, i और r, बहुत छोटे हैं, ज्यान से सुनना, i और r बहुत छोटे हैं, तो i is almost equal to sin i, is almost equal to tan i, ये होगा, और r is almost equal to sin r, is almost equal to tan r, ये होगा, तो कहीं पे भी sin i लिखा है, उसको i लिखा जा सकता है, और sin r लिखा है, तो r भी लिखा जा सकता है, even sin i लिखा है, तो tan i भी लिखा जा सकता है, और sin r लिखा है, तो tan r भी लिखा जा सकता है, दोनों option हैं हमारे पास, क्योंकि तीनों आपस में बराबर हैं, अब इस पूरे figure में एक चीज़ देखो, क्या मैं इसको मैं यह जो स्नेल्स रो लगा है म्यू वन इन्टू साइन आई को आई लिख सकता हूँ और साइन आर को आर लिख सकता हूँ बिल्कुल लिख सकता हूँ क्योंकि यह अल्मोस इक्वल टू, अल्मोस इक्वल है आई के और साइन आर almost equaled है, आर के, तो दोनों को replace किया जा सकता है, clear है, doubt है, छीक है, अब देखो, अगर मैं alpha को, मैं alpha को देखना, alpha is equal to, मैं 10 alpha लिख सकता हूँ, अगर alpha, beta, gamma, alpha, beta और gamma, बहुत small है, ये तीनों भी बहुत small है, तो alpha को 10 alpha लिखा जा सकता है, और 10 alpha को क्या लिख सकते हो, अगर ये height को h लिख दो, अगर ये वाली height को h लिख दो, तो इस triangle में देखो, triangle O, M, N में, जहांसे देखो, ये जो distance होगी, O, P, ये U होगी न, object की, pole से जो distance है, वो U है, लेकिन negative U होगी, minus U होगी, image वहाँ बनी है, तो pole से इसकी distance होगी, plus V, होगी न, pole से, R, center of curvature की, pole से distance, capital R है, ये रेडियस of curvature, ये सारे data हमने कर लिया, अब बताओ, alpha is equal to 10 alpha, 10 alpha की value होती, perpendicular upon base, perpendicular है, ये H, H upon base क्या होगा, O, N, upon O, N, O, N, O, N, की value almost equal होगी, O, P के, क्योंकि P, N, almost zero के equal है, तो चाहे, O, N लो, या P, N लो, O, P लो, बात देखिए, तो O, N या O, P, मैंने इसको replace कर दिया, H upon O, P, और O, P की value है कि 3, minus U, so H upon minus U, अब beta की value क्या होगी, 10 beta is equal to perpendicular upon base, पर पढ़ने कर दो फिर से H upon base क्या होगा, I, N, I, N, और I, N को क्या लिए सकते हो, I, N को, I, N is equal to IP, लिख सकते हो, almost equal, तो इसको IPM ने लिख दिया, H upon plus V होगा, और gamma is equal to, 10 gamma is equal to, क्या होगा, H upon, H upon, C, N, C, N को क्या लिए सकते हो, C, P, C, P होगा कि नहीं होगा, C, N is equal to CP, almost equal to CP, तो CP लिखोगे, तो ये हो गया, plus R, हुआ कि नहीं हुआ, जा रहा हो, कौन-कौन से दो triangle का इस्तेमाल करने जा रहे हो, वो ध्यान से देखो, ये बहुत important है, अगर मैं, एक triangle ले रहा हूँ, ये वाला, जैसे ये angle, ये, ये light ray है से जा रही है, तो ये अगर, ये I होगा, ये भी I होगा, vertically opposite angle, ये angle आई है, तो ये वाला भी I होगा, vertically opposite angle, सही है, तो मैंने इसको ऐसे draw कर दिया, ये point M है, ये point O है, ये point I है, तो ये होगा alpha, ये होगा beta, और ये होगा I, सही है, नहीं, gamma, sorry, I नहीं, C वाला, C ये है, ये gamma कर दिया हमने, अब देखो, I is equal to alpha plus gamma होगा, इस triangle पर देखो, MOC में, MOC में देखो, सही है, I is equal to alpha plus gamma होगा, और इस alpha plus gamma को यहाँ से replace किया जा सकता है, mu1 into alpha plus gamma, सही है, is equal to, mu2, is equal to mu2, अब देखो, R को क्या ले सकते हैं, R के लिए दूसरा triangle हम यूज़ करेंगे, कौन सा triangle यूज़ करेंगे, वो द्यार ध्यान से देखना, R के लिए, हम जो triangle यूज़ करने जा रहे हैं, वो ये वाला triangle है, ये वाला triangle, देखना ध्यान से, इसको थोड़ा अच्छे से draw कर दें, ये triangle, ध्यान से देखो, ये angle है beta, ये angle है gamma, और ये angle है R, ये angle R है, तो ये क्या होगा, गामा is equal to R plus beta, यानि R is equal to gamma minus beta होगा, R is equal to gamma minus beta, R is equal to gamma minus beta, ये value यहां रख दो, gamma minus beta, R is equal to gamma minus beta होगया, सही है, देख लो एक बार, alpha, beta, गामा, I और R का relation हमने इन दो triangle से use किया, निकाला, और वो value वहाँ put कर दी, अब alpha, beta, गामा तीनो की value हमको पता है, अब ये value हमको put करना है, यहाँ पर, इन तीनो की value हमको यहां put करना है, नोट कर लिया? झाल झाल